शेप क्लास का ऑब्जेक्ट एनी इशू यहाँ पे कोई चीज़ पूछने वाली? तो ना मैं आपको वो सिखाना चाह रही हूँ कंट्रोल का शिफ्टिंग आपको नज़र आए कि चीज़ें कहाँ पर मूव कर रही हैं। तो जी हम शेप क्लास में हैं तो इस लाइन से क्या होता है भला? कंस्ट्रक्टर कॉल होता होता है ना?
Yes
left side पे ऑब्जेक्ट क्रिएट हो रहा है और राइट साइड पे क्या हो रहा है? ऑब्जेक्ट को रेफरेंस मिल रहा है। किसका रेफरेंस मिल रहा है? शेप क्लास का। That means कि आपका शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा तो क्या होना चाहिए? ओके ये मेरी फाइल्स सब एक जगह पर सेव नहीं है तो मैं इसको ज़रा सेव कर लूँ। डॉक्यूमेंट्स में कर रहे थे अभी हम। यूजिंग शेप भी डॉक्यूमेंट्स में चली गई। ये भी डॉक्यूमेंट्स में चली गई। ठीक है जी। तो यस हमने शेप का ऑब्जेक्ट बनाया तो शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, क्योंकि हमने शेप के अंदर एसओपी शेप करा दिया तो वो हमें डिस्प्ले हो गया। यहाँ तक तो कोई एम्बिग्यूटी नहीं है ना? ऐसे ही होना चाहिए था, जिसका ऑब्जेक्ट बनता है उसी का कंस्ट्रक्टर कॉल होता है ना? फिर हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं Circle का।
Yes ma'am.
सर्कल का ऑब्जेक्ट बनाया let's say O B J one उसको भी रेफरेंस दिया हमने किसका सर्कल का ही देते हैं, जो आपकी पहली वर्किंग है उसके ऊपर काम कर लें, फिर फर्दर जाते हैं। और सर्कल क्लास में भी ना एक मैसेज प्रिंट करा लेते हैं कि भाई मैं ना सर्कल के कंस्ट्रक्टर में हूँ। तो आपने क्या किया, प्रिंट एल एन कह दिया कि मैं सर्कल में हूँ। ओके, तो क्या लग रहा है भाई, पहले किसका एसओपी आएगा? हम ना इसको मिनिमाइज कर लेते हैं।
पेरेंट का।
कौन?
मैम शेप का है।
ठीक है, क्यों?
क्योंकि मैम हमने सर्कल को एक्सटेंड किया ना शेप के लिए।
इसकी ये रीजन है।
कंस्ट्रक्टर मैम पहले जो है पेरेंट का कॉल होता है वहाँ पे जाके जितने उसके सारे मेंबर्स होते हैं मेथड्स होते हैं उनको पहले क- उनको ब- बनते हैं वो उसके बाद जाके जो पेरेंट होता है उसको कॉल करते हैं।
हाँ हाँ। बिल्कुल ठीक है, शाबाश। अब देखो, अब ये जो ऑब्जेक्ट बन रहा है ये किसी चाइल्ड क्लास का बन रहा है, तो चाइल्ड इटसेल्फ जो है अकेले एग्जिस्ट नहीं कर सकती जब उसका पेरेंट नहीं क्रिएट होगा। तो जब भी क्रिएशन की बात आएगी, ऑब्जेक्ट क्रिएशन की, तो पहले किसका ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा? पेरेंट क्लास का।
ओके तो अब देखते हैं जी हमें आउटपुट में क्या मिलता है। पहले उसने शेप को जाकर कॉल किया है, फिर उसने सर्कल को कॉल किया। होता क्या है, आपका ये वाला कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ है, यस, इस कंस्ट्रक्टर में तो आपने सिर्फ एक ही एसओपी लिखा है सर्कल का, लेकिन वो ये काम करने से पहले इसके पेरेंट की तरफ गया है, उसके पेरेंट में जाके उसने ये वाली वर्किंग की है। गॉट द पॉइंट?
मैम एक दफ़ा दोबारा बता
ओके, हमने ना चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया है सर्कल क्लास का, तो इंडिपेंडेंटली हमें यही पता है ना जिस क्लास का ऑब्जेक्ट बन रहा है उसी क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होगा, तो स्क्वायर क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल होना चाहिए। लेकिन हुआ क्या, हमने एसओपी में देखा कि उसने तो हमें क्या किया है, पहले शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल कर दिया, क्योंकि सर्कल के अंदर तो हमने एसओपी शेप नहीं लिखा। एसओपी शेप कहाँ लिखा हुआ है, पेरेंट के अंदर, शेप के अंदर। इससे हमने ये समझा कि हमारे पास क्या हो रहा है कि पहले जो है पेरेंट का कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है, देन जो है वो चाइल्ड का कंस्ट्रक्टर कॉल हो रहा है। कंपाइलर इसको कैसे समझता है कि जी मैंने सर्कल साइड पे जाना है, वो सर्कल के पास गया तो उसने देखा अच्छा ये किसी को एक्सटेंड कर रहा है या इसका फादर है कोई या इसका कोई पेरेंट है, वो पहले पेरेंट पे जाएगा, पेरेंट को क्रिएट करेगा, देन आपके पास चाइल्ड की जो है वो रिमेनिंग एग्जीक्यूशन करेगा। ठीक है,
ठीक है।
ठीक है। तो इसको आप एक्सप्लिसिटली करने के लिए क्या कर रहे हो, यानी वो ना इटसेल्फ क्या कर रहा है, यानी कंपाइलर बिहाइंड द सीन क्या कर रहा है, सुपर कीवर्ड लिखकर उस कंस्ट्रक्टर को कॉल कर रहा है। तो पेरेंट क्लास का मेथड तो हमें कॉल करना आता है, हम सुपर कीवर्ड लिखते हैं और सुपर कीवर्ड के साथ क्या आ, उस मेथड का नाम लिख देते हैं, लेट से जैसे हमने सुपर डॉट ड्रॉ किया था। लेकिन अगर कंस्ट्रक्टर कॉल करना है तो आप सिंपली सिर्फ सुपर कीवर्ड लिखते हो और आपके कंस्ट्रक्टर को कॉल लग जाती है। ठीक है, इसके ऊपर बात करते हैं अभी। <coughs> ओके, फिर इसके बाद अगर आप इसको यहाँ से हटाकर नीचे लिखने की कोशिश करते हो तो क्या होगा बच्चों?
एरर आएगा। वो कहेगा।
अपने अपने आंसर अपने माइंड में होल्ड करो। हाँ, कहता है call to super must be first statement in constructor. कहता है अगर तुम एक्सप्लिसिटली कॉल कर रहे हो ना तो जो मेरा in depth in actual working थी उसी को जो है वो रीराइट करो। तो सुपर को आपने पहले लिखना होता है हमेशा, और रूल भी यही है कि पेरेंट की एग्जिस्टेंस पहले होनी चाहिए, पेरेंट की क्रिएशन पहले होनी चाहिए, चाइल्ड की बाद में होनी चाहिए। हाँ, हम अगर किसी मेथड को कॉल कर रहे थे, हमने कहा कि आप ड्रॉ कर दो सुपर क्लास का, कौन सा मेथड, ड्रॉ, तो कोई मसला नहीं है, यहाँ पे क्रिएशन वाली बात नहीं है ना, यहाँ तो आईडी सिर्फ लगनी है, तो पहले वो ये वाले कंटेंट डिस्प्ले करा देगा, फिर उसके बाद आपका जो है वो प्रीवियस क्लास का ड्रॉ करा देगा, तो यहाँ पे कोई इशू नहीं है। लेकिन क्रिएशन के वक्त super should be should called be first. ठीक है, सुपर क्लास आपकी पहले जो है वो क्रिएट होनी चाहिए, उसका ऑब्जेक्ट पहले क्रिएट होना चाहिए। सिर्फ एक ही लाइन से आपने क्या क्या सीख लिया बच्चों?
पता नहीं मैम क्या क्या सीखा है। <coughs> कौन समराइज करेगा भाई?
ये
मैम जी
अकील।
कंस्ट्रक्टर वाली बात मैडम।
हाँ अकील, ये वाली जो लाइन ऑफ स्टेटमेंट है ये कैसे एग्जीक्यूट होगी, बस मुझे ये बता दो।
मैम जी जब हम ये सर्कल क्लास का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे ना तो इससे पहले जो शेप क्लास का कंस्ट्रक्टर है ना उसकी कॉल होगी और उधर जो भी हमने स्टेटमेंट प्रिंट।
कैसे? हमने तो यहाँ पे सिर्फ सर्कल सर्कल की बात की है, उसको कैसे पता चलेगा कि मैंने शेप के पास जाना है?
मैम जी ये सर्कल जी क्लास वो शेप क्लास को एक्सटेंड कर रही है ना उसको इनहेरिट कर रही है।
यहाँ से जब कंट्रोल गया था सर्कल के पास तो उसने देखा कि ये एक्सटेंड करी है किसी और क्लास को, तो उसने कहा कि पेरेंट को पहले सलाम करने जानी है, तो वो पहले पेरेंट के पास जाता है, उसको क्रिएट करता है ऑल that. ठीक है, तो हमने अगर सुपर, अगर हमने सुपर नहीं भी लिखा था तो भी कंपाइलर की बिल्ट इन फंक्शनैलिटी भी यही थी कि वो पहले पेरेंट को जाकर क्रिएट करता है, देन चाइल्ड को क्रिएट करता है।
यस
ठीक है, शाबाश। ओके, एक तो ये चीज थी बच्चों। अब इसके अलावा क्या था, आ, इस बात को डाइजेस्ट करना जरा। ऑब्जेक्ट बना रहे हैं हम शेप क्लास का, है ना? ये किसका ऑब्जेक्ट है? यस, शेप क्लास का ऑब्जेक्ट है।
क्लास का।
हमने कहा था कि ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ और उसको किसी का रेफरेंस मिला, लेकिन हम रेफरेंस उसको दे रहे हैं सर्कल क्लास का। क्या लगता है ये क्या हो रहा है?
मैम ये वो कर रहे हैं ना आप चाइल्ड को पेरेंट के पास भेज रहे हैं, इसे पता नहीं क्या कहते हैं वर्ड, मुझे स्पेसिफिक भूल गया,
हाँ अच्छा, वो तो इतना प्यारा लफ्ज है।
ये कुछ कुछ कहते हैं, बस वर्ड ज़हन से निकल गया। वैसे इलीगल काम है जो आप कर रहे हैं।
चलो इलीगल है, कंपाइलर क्या कहेगा?
Upcasting है उस्मान भाई ने बता रही है, सही बता रहे हैं।
ठीक है, शाबाश। यस it is upcasting. यहाँ पे डाटा टाइप कास्टिंग ही हो रही है। देखो ऑब्जेक्ट की डाटा टाइप क्या है? शेप है ना, लेकिन जो उसको रेफरेंस मिल रहा है वो किसका मिल रहा है? सर्कल का। डाटा टाइप ही होती है ना जो क्लास नेम होता है। तो यहाँ पे हम बेसिकली Upcasting कर रहे हैं।
यस मैडम।
शेप क्लास के अंदर रेफरेंस जा रहा है सर्कल क्लास का। अच्छा, तो पहले कंपाइलर से पूछते हैं उसको कोई मसला तो नहीं इस बात में? नहीं, उसको कोई मसला नहीं है। उसने क्या किया, अगेन ऑब्जेक्ट जो है वो सर्कल का ही बनाया है, तो चूँकि सर्कल का कंस्ट्रक्टर कॉल करना था, कंस्ट्रक्शन के वक्त उसने जाके एक्सटेंशन की, एक्सटेंशन के लिए उसने पहले शेप को बनाया, शेप के बाद उसने सर्कल को बनाया। तो ये पुराना फिनोमेना, यहाँ पे कंफ्यूज ना हो। हाँ, अब मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम लिखते हैं O B J one dot draw तो क्या डिस्प्ले होगा? दोनों के ड्रॉ मेथड्स में ना लिख देते हैं कि भाई मैं अभी यहाँ पे हूँ।
इसको अभी हाइड कर लेते हैं। क्वेश्चन क्लियर है?
Yes ma'am.
In circle और इसके ड्रॉ में कह देते हैं इन शेप। सोचो सोचो सारे अपने आंसर्स अपने जहन में रखो, फिर कंपाइलर से पूछते हैं वो क्या कहता है।
मैम जी क्वेश्चन दोबारा बताइएगा, क्वेश्चन दिखाइएगा।
हम्म। सोच लिया?
मैम क्वेश्चन क्या है?
किसका ड्रॉ मेथड कॉल होगा?
मैम इधर
हमने ना ओबीजे वन, ओके फाइन। अच्छा तो क्वेश्चन ये है कि ओबीजे वन जो है वो ऑब्जेक्ट तो है शेप टाइप का और रेफरेंस इसमें जा रहा है सर्कल टाइप का। अब मैं कॉल कर रही हूँ draw method. Draw method shape के अंदर भी है और सर्कल के अंदर भी है। मेरा ये क्वेश्चन है कि किसका कॉल होगा ड्रॉ, या किसका पहले होगा, या अगर सिंगल ही होगा तो किसका होगा? मतलब आप ड्रॉ से क्या इफेक्ट देखोगे, क्या लगता है?
सर्कल का।
मैम अगर सिंगल होगा तो सर्कल से ड्रॉ होगा।
Circle I guess.
इरफान क्या कह रहे हैं?
मैम अगर सिंगल कॉल होगा तो फिर सर्कल से कॉल होगा।
अच्छा तो सिंगल हमने इसको <laughs> ओवरराइड नहीं किया, हमने इसको जो है सुपर डॉट ड्रॉ नहीं किया। चलो अपने अपने आंसर होल्ड करो और देखते हैं।
मैम फिर पहले शेप का ड्रॉ होगा फिर सर्कल का।
हाँ वो मैंने सुपर लगाई नहीं ना, तो ये है कि आपका ओरिजिनली सर्कल में गया, इन सर्कल, ऐसा ही है।
Yes ma'am.
Yes ma'am.
तो क्या हुआ, हमने यहाँ से ये सीखा कि ऑब्जेक्ट जिस भी टाइप का है, जिस टाइप का उसके अंदर रेफरेंस जा रहा है ना, उसने उस रेफरेंस की बेस के ऊपर मेथड एग्जीक्यूशन करनी है। ओके, तो अब चूँकि ये चाहे ये ऑब्जेक्ट वन का था, सॉरी शेप का था, चूँकि उसके अंदर रेफरेंस सर्कल का था, उसने सर्कल का ड्रॉ कर लिया।
Okay ma'am.
अच्छा अब ये देखना जरा, हमने उसी ऑब्जेक्ट को एड्रेस असाइन कर दिया <laughs> लेट्स से स्क्वायर का। हाँ जी, क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए? कुछ तो कहो बच्चों। आप लैंग्वेज बनाते तो क्या करते?
Square.
ठीक है, बेसिकली uh, हो क्या रहा है कि आपका फिर से जो ऑब्जेक्ट ऑलरेडी बना हुआ है ना शेप क्लास का, पहले उसको रेफरेंस मिल रहा था सर्कल क्लास का, अब उसी को रेफर कर रहे हैं हम स्क्वायर क्लास का। तो क्या ये पॉसिबल है?
मेरे ख्याल से पॉसिबल है।
ये
पॉसिबल है, क्योंकि ये अप कास्टिंग ही है ना तो डाटा टाइप कास्टिंग ही है सिंपली आपने क्या किया, बड़ी वाली डाटा टाइप ले ली लॉन्ग टाइप की। लॉन्ग डाटा टाइप में कभी इंट डाल रहे हो, कभी डबल डाल रहे हो, कभी आप उसके अंदर फ्लोट डाल रहे हो तो not an issue तो आपने मेजर क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया वह शेप क्लास का, उसके अंदर आप स्क्वायर क्लास का रेफरेंस कर रहे हो तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसके रिगार्डिंग जो एग्जीक्यूशन आई वो आपके पास ये वाली है। अगेन स्क्वायर की चूँकि हेडर जो, जो पेरेंट क्लास थी वो शेप थी तो यहाँ पे भी उसने एक्सटेंड देख के पहले शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल किया फिर उसके बाद स्क्वायर का। Got the point
Yes ma'am
yes ma'am
लेकिन आपने इसमें यहाँ पे एक और चीज सीखनी है जो मैं चाह रही थी आप लोग सीखो यूजिंग शेप ओके तो ये हुआ कि पहले एक ही ऑब्जेक्ट किसी और तरह से बिहेव कर रहा था। ओबीजे वन अच्छा यहाँ पे ना ड्रॉ लिख कर देखते हैं फिर आपको समझ आएगी। अब मुझे बताओ ओबीजे वन डॉट ड्रॉ करेंगे तो क्या होगा?
स्क्वायर का प्रिंट होगा।
स्क्वायर हो जाएगा।
केयर का
क्लास में तो ड्रा।
क्या ही प्रिंट होना चाहिए यस हम इसको अभी ओमिट कर देते हैं बाद में इसके ऊपर आते हैं। तो प्रिंट एल एन में कहते हैं इन स्क्वायर ठीक है तो आप लोग क्या कहते हो? उसने स्क्वायर का ही डिस्प्ले कराना है। तो ये कैसा अच्छा बिहेवियर है कि आपने एक ही ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है। पहले आपने उसके ज़रिए इन सर्कल में चले गए, फिर आप उसके ज़रिए स्क्वायर में चले गए। तो Upcasting को यूज करते हुए आपने एक चीज अचीव की है, वो क्या कह रही है कि आपने एक ही चीज से मल्टीपल काम कराए हैं मल्टीपल वेज में, बल्कि काम भी सेम कह लो, ड्रॉ सेम काम है ना, लेकिन वो मल्टीपल वेज से हो रहा है। ओबीजे अगर सर्कल का ड्रॉ था तो वो कुछ और कर रहा था, अगर स्क्वायर का ड्रॉ था तो वो कुछ और कर रहा था। तो एक ही ऑब्जेक्ट से मल्टीपल काम लेना या एक ही ऑब्जेक्ट को मल्टीपल रेफरेंसेस के ऊपर जो है वो शिफ्ट करवाना, इसको क्या कहते हैं? एनीवन नोज?
मैडम रिपीट कीजिएगा।
एक ही ऑब्जेक्ट है,
यस मैम
एक ही ऑब्जेक्ट है और उसी ऑब्जेक्ट को पहले हम कोई और वो फॉर्म में देख रहे हैं, किसी और शक्ल में देख रहे हैं। एक ही शेप है, कभी वो सर्कल बन जाती है, कभी वो स्क्वायर बन जाती है, ऐसे समझ लो। ये फिनोमिना आपने पढ़ा होगा थ्योरी में बच्चों। एक ही ऑब्जेक्ट है, ठीक है चलो बात करते हैं।
नहीं पता।
एक ही ऑब्जेक्ट है जो कि एट जो कि आपके पास कभी कोई फॉर्म क्रिएट कर लेता है, कभी कोई फॉर्म क्रिएट कर लेता है। इसको ना पहले लेमन लैंग्वेज में सीखते हैं। छलावा लफ्ज सुना है कभी सॉन्ग्स के अलावा?
मैम क्या यही पॉलीमॉर्फिज्म है?
हाँ क्या यही पॉलीमॉर्फिज्म है? वाह what a dialogue yes यही पॉलीमॉर्फिज्म है। पॉलीमॉर्फिज्म क्या होती है कि आप एक ही ऑब्जेक्ट से मल्टीपल बिहेवियर्स ले रहे होगे। एक ऑब्जेक्ट मल्टीपल बिहेवियर शो करा रहा है। यानी ओबीजे वन यहाँ पे सर्कुलर बिहेव कर रहा था, अब ओबीजे वन यहाँ पे स्क्वायर फॉर्म में बिहेव कर रहा है। तो ये बेसिकली पॉलीमॉर्फिज्म है कौन सी रन टाइम पे। क्योंकि रन टाइम पे ये ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ ना तो रन टाइम पे पहले जब ऑब्जेक्ट बना, इस लाइन ऑफ़ फाइव तक आया तो तब तक तो ये जी सर्कल का ही था। लेकिन जब लाइन ऑफ़ सेवन और एट पर आया तो उसने क्या कर दिया, अपने आप को चेंज कर लिया। तो छलावा जो रियल लाइफ वाला होता है ना, आप कभी पेरेंट्स से पूछिएगा, वो ऐसे होता है कि दूर दराज किसी सुनसान जगह पे आप जा रहे होते हो तो <laughs> आपसे कोई लिफ्ट लेता है। नहीं, मैं ये हमेशा ऐसे नहीं होता। आपसे कोई लिफ्ट लेता है, तब वो एक कोई वुमेन, कोई बूढ़ी सी औरत होगी, वो आपसे कहेगी कि मुझे ज़रा लिफ्ट दे दो, मुझे आबादी तक छोड़ दो। आपने उसको बिठाया है, जब आप डेस्टिनेशन पे पहुँचते हो तो पता लगता है जी पीछे औरत तो नहीं है, कोई चुड़ैल बनी हुई है, या वो कोई सांप बनी हुई है, या अपनी जगह कोई पैसों की पोटरी छोड़ गई है। ठीक है तो उसने अपनी फॉर्म चेंज कर ली। तो हम ना इसको छलावा में समझते होते थे कि चलो जी पॉलीमॉर्फिज्म एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जो छलावे की तरह बिहेव करता है, कभी वो कुछ बन जाता है, कभी वो कुछ बन जाता है। तो यहाँ पे यही हो रहा है, एक ऑब्जेक्ट की मल्टीपल फॉर्म्स आप बना रहे हो। तो इसी तरह से आप ओबीजे वन के अंदर क्या कर सकते हो, रेक्टेंगल का रेफरेंस भी स्टोर कर सकते हो। हाँ जी, समझ आई कम पॉलीमॉर्फिज्म की?
Yes ma'am.
Yes.
अगर किसी को नहीं समझ आई तो बता दो, और भी लेमैन लैंग्वेज में चल जाए। मैंने कहा छलावा के बाद कोई रह नहीं जाएगी मुश्किल, कि वो कभी बेचारी बूढ़ी औरत बन जाती है, कभी वो जो है कुछ बन जाती है, कभी कुछ बन जाती है। तो यही आपका ड्रॉ का शेप का ऑब्जेक्ट ओबीजे वन कभी सर्कल बन जाता है, कभी स्क्वायर बन जाता है, कभी रेक्टेंगल बन जाता है। तो ड्यूरिंग एग्जीक्यूशन हो रही है तो इस वाली पॉलीमॉर्फिज्म को आप क्या कहते हो, रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म या डायनामिक पॉलीमॉर्फिज्म। ओके,
इसे एक और नहीं कह सकते हैं इंडियन ज़ुबान में वो क्या कहते हैं इच्छाधारी नाग कहते हैं शायद।
वो क्या, बस तुम लोग की रिसेंट लर्निंग इच्छाधारी नागिन है ना, तो इसलिए तुम लोग नागिन भी <laughs> कह सकते हो। तो इच्छाधारी नागिन जो है वो सिर्फ एक इंसान और एक सांप में कन्वर्ट हो सकती थी, ऐसा था?
नहीं Madam ड्रामे आए थे उसमें तो वो अपना रूप भी चेंज कर लेती मतलब मैन से वुमन वुमन टू
Yes ma'am.
हम्म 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 हम्म
मैन शक्ल भी चेंज सब हो रहा था।
बहुत ध्यान से देखा है इसने ड्रामा। यस, ऐसा ही है, तो आप इसको उससे भी रिलेट कर सकते हो। तो बस समझ लो कि पॉलीमॉर्फिज्म बहुत आसान सी चीज है, सिर्फ इतनी सी बात थी कि आपने रन टाइम में एक ही ऑब्जेक्ट को मल्टीपल शक्लों में देख लिया, मल्टीपल फॉर्म्स में देख लिया, वो मल्टीपल वे में रिएक्ट कर रहे हैं। तो अब जो मैंने लिखा रेक्टेंगल का, इसके अंदर रेफरेंस चला गया, तो ड्रॉ किसका डिस्प्ले होगा?
रेक्टेंगल का।
रेक्टेंगल
रेक्टेंगल का, यस। तो कहाँ लिखा है, ये चीज लिखी है, तो पहले वो विड्थ ही दिखाएगा, फिर वो सुपर में जाएगा, तो इसको सुपर में जाने देते हैं ताकि फिर वो अगली बात भी हम शुरू कर सकें। तो क्या हुआ, <laughs> तो क्या हुआ? आपके पास सबसे पहले आई विड्थ है ना? फिर इन स्क्वायर के ड्रॉ के अंदर हमने इन स्क्वायर लिखा था लाइक स्क्वायर के ड्रॉ के अंदर हमने लिखा था, इसको इरेज कर देते हैं। स्क्वायर के अंदर ये वाली बात लिखी थी ना तो उसने वो डिस्प्ले करा दिया। तो ये लास्ट एग्जीक्यूशन है बेसिकली ये। लाइन नंबर टेन और इलेवन के अगेंस्ट क्या हुआ? पहले शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, फिर स्क्वायर का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ। ओबीजे वन डॉट ड्रॉ लगाया तो उसके अंदर पहले उसने अपनी इंप्लीमेंटेशन दिखा ली वन पॉइंट वन और लेंथ का वन पॉइंट वन कैसे आया बच्चों? हम्म?
क्योंकि वो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर में आप
नो मैं बस ये कह रही हूँ कि यहाँ पे आउटपुट में लेंथ 1.1 क्यों आ रहा है?
क्योंकि ये स्क्वायर है इसकी लेंथ और विड्थ
इसकी वजह से। विड्थ के बाद लेंथ हमें शो हो गया क्योंकि हमने सुपर डॉट ड्रॉ किया है। तो इसका सुपर डॉट कौन है? स्क्वायर। तो स्क्वायर के अंदर से लेंथ मिल रही है। हम चाहते हैं कलर भी आ जाए, वो कैसे करें?
सुपर।
सुपर डॉट
है रिलेशन वो ऊपर भी हो सकता है।
पर रुक जाओ, अभी रुक जाओ। हाँ नहीं नहीं, वो हो सकता है, ऑब्जेक्ट बना के भी हो सकता है, लेकिन उसको जरा आराम से करेंगे। सुपर डॉट क्या करना है? ड्रॉ करना है, तो <laughs> चला जाएगा उसके पास। तो सारी इंफॉर्मेशन आपने राइट्स लगाकर एक ही ऑब्जेक्ट के रिगार्डिंग दिखा दी, है ना? तो वो इन शेप जो है उसके ड्रॉ के अंदर लिखा हुआ है। तो क्या करना है, अभी की जो लर्निंग थी वो थी यहाँ से। तो आपकी <laughs> लाइन नंबर टेन और इलेवन ने ये किया, पहले कंस्ट्रक्शन की, शेप को पहले कंस्ट्रक्ट किया, फिर स्क्वायर को कंस्ट्रक्ट किया, विड्थ दिखा दी, राइट लगा के किसके पास गया, लेंथ किसके पास थी?
स्क्वायर के पास।
स्क्वायर के पास में।
स्क्वायर के पास, तो स्क्वायर से मिल गया। कलर किसके पास थी? शेप के पास। देखो ना, अब हमने ऑब्जेक्ट जो है वो सिर्फ रेक्टेंगल का बनाया है और रेक्टेंगल का ऑब्जेक्ट होने के बावजूद हमें प्रीवियस से प्रीवियस क्लास का डाटा भी मिल रहा है। हम ना इधर से आ, इसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं ताकि आप इसको ऐसे ना समझो कि पीछे चूंकि शेप है तो इसलिए मिल रहा है, नहीं, हम इसको रेक्टेंगल का ऑब्जेक्ट ही सोलली बना रहे हैं। अब ये छलावा नहीं है बच्चों, अब ये पॉलीमॉर्फिज्म नहीं है, अब ये सिंपल एक ऑब्जेक्ट है, है ना?
Yes
Yes ma'am.
Is it so? अच्छा, अब अगर ये सिंपल सा ऑब्जेक्ट है तो क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए? अपने अपने आंसर होल्ड करो।
सिर्फ़ रेक्टेंगल ही ड्रॉ होना चाहिए ना, सिर्फ़ रेक्टेंगल की एक इंफॉर्मेशन
मैडम पर होगा
ठीक यस मैम
रेक्टेंगल
नहीं ऐसा।
है ना?
और शेप
होगा नहीं।
हाँ उसकी खुद की कॉल तो सिर्फ़ उसी को ही जाएगी कि रेक्टेंगल के ड्रॉ की तरफ़ जाओ, लेकिन रेक्टेंगल के ड्रॉ के अंदर जो इम्प्लीमेंटेशन लिखी है वो आपको कह रहे हैं कि आप इसको राइट लगाओ, है ना? अगर हम इसको नहीं लिखते तो वो पीछे नहीं जाएगा। ये लीजिए। तो उसने सिर्फ़ विड्थ दिखा दिया, लेकिन हम चाहते हैं सारा कंटेंट आए, हम कहते हैं जाओ भाई पीछे वाली इंफॉर्मेशन भी लेकर आओ। तो उसको हमने इस तरह से अचीव कर लिया। तो आपके पास विड्थ भी आ गई, लेंथ भी आ गया, कलर भी आ गया। ऑब्जेक्ट सिर्फ़ रेक्टेंगल का है जो कि अपनी तमाम पेरेंट क्लास के कंटेंट को शेयर कर रहा है, एक्सेस कर रहा है। मल्टी लेवल इनहेरिटेंस हुई है ना रेक्टेंगल तक। रेक्टेंगल के पास स्क्वायर का रेफरेंस है, स्क्वायर के पास जो है फर्दर उसकी जो है वो एक्सटेंशन है शेप की। तो वो सारी शेप, सारी इन्फॉर्मेशन आपको रीराइट नहीं करनी पड़ी। मतलब ऐसा नहीं करना पड़ा कि रेक्टेंगल क्लास के अंदर फिर से दो प्राइवेट डेटा मेंबर्स बनाते, एक का नाम लेंथ रखते, एक का नाम कलर रखते, रीराइटिंग गेटर सेटर की और वो सारी चीज़ें। उससे बच गए आप, आपने डायरेक्टली प्रीवियस वाले रिटर्न कोड को ही कॉल कर लिया ओवरराइडिंग के ज़रिए। यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन?
मैम रेक्टेंगल का ये जो ड्रा मेथड है ये दिखाइएगा।
रेक्टेंगल का ड्रॉ मेथड ये रहा।
ठीक है मैम।
वो पहले अपना कंटेंट डिस्प्ले करा रहा है, फिर हमने सुपर की राइड लगाई है तो हमें प्रीवियस का डाटा मिल रहा है। अगर सुपर की राइड नहीं लगाते तो फिर वो वहाँ तक नहीं जाता। अच्छा, अगर हम सुपर की राइड नहीं लगाते लेकिन कंटेंट शो कराना चाहते हैं,
मैम फिर ये एरर शो करेगा।
कहाँ पे एरर आएगा?
अगर ये सुपर का ड्रा
नहीं आया, हमने इसको कमेंट कर दिया, कंपाइल किया, नहीं आया एरर, क्योंकि ग्रामर नहीं कहीं पे वायलेट हो रही।
में ठीक है।
लेकिन अब मैं चाह रही हूँ कि मैं सुपर डॉट ड्रॉ ना करूँ, लेकिन फिर भी जो है ना लेंथ दिखा दूँ। कैसे दिखाऊँगी? यस, हालाँकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया, बताया आप लोग को।
गेट लेंथ
हाँ, उसका जो पब्लिक, नहीं
पॉलीमॉर्फिज्म
गेट
नहीं, पॉलीमॉर्फिज्म के बिना भी हम ना उसकी पब्लिक प्रॉपर्टी को या पब्लिक उसको गेटर सेटर को गेट कर सकते हैं ना, तो वो हम पीस ऑफ कोड यहाँ लिख लेते हैं। आपको पता होना चाहिए ना मल्टीपल वेज का। आप this dot get length लिख लेते हो, मिल जाती है उसको, तो आप ओवरराइडिंग के बिना ओनली इनहेरिटेंस के फिनोमेना को यूज करके लेंथ को गेट कर सकते हो। ओके,
ओके मैम।
चले, तो इसके अंदर स्विचिंग करके खुद भी खेल के देखिएगा। अब ये यहाँ तक आसान चीजें थी, अब मुझे बताओ आसान समझ आ गई या फिर और पीछे चले? वैसे बाकी भी आसान है। यहाँ तक किसी को कोई क्वेश्चन है तो पूछो, फिर नेक्स्ट बात करते हैं।
मैम आप सबलाइम पे सीएमडी कैसे खोल रही है?
अकील साहब है?
नो मैम
अकील है और कौन है?
मैम मैं नहीं हूँ कोई और भाई है।
Not an issue बेटा, पूछ लो। लेट कमर होगा। हमने ना ड्यूरिंग हनान था। हनान आप थे?
यस मैम
निकम्मा। हमने सेमेस्टर के स्टार्ट पे बात की थी कि सबलाइम को डायरेक्टली किस तरह से रन करेंगे और वो सारा कुछ इसके अंदर ना हमने चेंजेस की थी। वीडियो देखना तुम। दूसरी वीडियो थी शायद।
okay ma'am
मैं आप सी आर इसको लिंक शेयर कर देना।
आपके यूट्यूब चैनल पर?
ओ यस <laughs> मेरे यूट्यूब चैनल से। तो वहाँ से जाकर आपने उसको लाइक भी करना है और सब्सक्राइब भी करना है।
ओके
जस्ट किडिंग बेटा।
शेयर भी कर दो।
यार मुझे भी शेयर कर दो।
जस्ट किडिंग तुम लोग के पास अभी तक वो लेक्चर भी नहीं पहुँची।
घंटे भी बजाने।
ओके फाइन
मैम उस पर तो आपने डाउनलोड करना बताया था सर।
नहीं डाउनलोड के बाद हमने ये भी सीख लिया था कि हम डायरेक्टली कैसे इसको कंपाइल ये करता होता था, हम रन कैसे करेंगे? तो वो रन भी हमें दे रहा था इस तरह से तो वो अलग वीडियो है। स्ट्रीम में शेयर्ड है बेटे, इसी क्लासरूम में स्ट्रीम में कहीं शेयर्ड होगी पहले दूसरे लेक्चर के बाद।
ओके मैम
सवाल मेरा ये था कि यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन है या आगे चले?
कर तो लिया।
ठीक है, ये क्वेश्चन था माँ के जाए अपने बच्चे के। ठीक है, आपने क्या करना है? अभी आपने ज़ीरो आर्ग्यूमेंट कंस्ट्रक्टर यूज़ करके जो है वो वैल्यूज़ इनिशियलाइज करी हैं, ठीक है। What if आपने रेक्टेंगल का ही ऑब्जेक्ट बनाना है? ओबीजे टू लेट से अच्छा इसको आर वन कह लेते हैं। Rectangle number one new rectangle और ये आर्ग्यूमेंटेड कंस्ट्रक्टर है। तो आर्ग्यूमेंट कंस्ट्रक्टर या ओवरलोडेड कंस्ट्रक्टर जो था वो अपने पास चार चीज़ें ले रहा है। पहले विड्थ फिर लेंथ फिर कलर तो इसको हमने भेजनी है width let say 9.9 width length 8.8 फिर कलर उसको कह देते हैं ब्लैक तो <coughs> जी बच्चों, कैसे बिहेव करना चाहिए कंपाइलर को?
जो पहली।
बिल्कुल ठीक ही कर रहे हैं। कंस्ट्रक्ट हो जाएगा सिंपल। मैं कुछ भी नहीं हो कंस्ट्रक्शन हो जाएगा।
कंस्ट्रक्शन हो जाएगी। कंस्ट्रक्शन हो जाएगी, ठीक है।
शेप की स्क्वायर की रेक्टेंगल की।
पहले शेप का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ, फिर स्क्वायर का कंस्ट्रक्टर कॉल हुआ। अच्छा हमने स्क्वायर का बनाया? अच्छा हाँ इसके अंदर हमने कोई एसओपी नहीं दिया।
मैडम रेक्टेंगल उसमें
हाँ रेक्टेंगल के इसके अंदर हमने एसओपी नहीं दिया, वरना वो कहता कि मैं रेक्टेंगल में भी आ गया हूँ तो रेक्टेंगल में लेकिन मैं बाद में आया हूँ।
तो यस पहले शेप में गया स्क्वायर में गया रेक्टेंगल में गया, लेकिन असल चीज़ आप कब देखोगे? अब मैं कहती हूँ कि आर वन डॉट डिस्प्ले करा दो कंटेंट तो ड्रॉ रेक्टेंगल का जो भी कंटेंट मैंने मिला है तो क्या आना चाहिए आउटपुट में?
रेक्टेंगल में जो हमने वैल्यू दी है वो प्रिंट होंगी।
ये सारी वैल्यूज़ प्रिंट होनी चाहिए, अपने अपने आंसर होल्ड करो कंपाइलर से पूछते हैं। कंपाइलर ने क्या किया है?
ये तो
ये तो
वक्त हालात बदल
<laughs> हालात बदल गए, वाकयात बदल गए। तो हुआ क्या है? चलो अब इसको बैक ट्रैक करते हैं। हमारा कंपाइलर यहाँ से निकला रेक्टेंगल क्लास में गया। रेक्टेंगल क्लास में जब गया तो उसने पहले ये वाली कंस्ट्रक्शन करनी है ना?
यस मैम
<coughs> यहाँ पे इसको ऐसे समझ लो कि चलो उसको ऐसे ही समझ लो। यहाँ से गया स्क्वायर क्लास में। स्क्वायर क्लास में जब गया तो उसको स्क्वायर का ये वाला कॉल करना था नल कंस्ट्रक्टर जब हमने उसको खुद से गाइड नहीं किया होता ना तो वो ज़ीरो आर्ग्यूमेंट कंस्ट्रक्टर को कॉल करता है। तो लेंथ में उसने सेट कर दिया 1.1 चाहे हमने भेजा हो, क्या भेजा हो, क्या भेजा था? 8.8 लेकिन उसने सेट कर दिया इसकी वजह से 1.1 ठीक है? और उससे भी पहले उसने जाना था शेप की तरफ़। तो पहले सबसे पहले उसने क्या सेट किया था? कलर। कलर के बाद लेंथ लेंथ के बाद ये वाली चीज़, है ना?
यस मैम
लेकिन हम क्या चाहते हैं कि हमें वो डिफ़ॉल्ट वाली वैल्यूज़ नहीं चाहिए। वो डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ थी ना समवॉट जो ये आपके पास शो हो रही हैं। 1.1 एंड वाइट हमने तो ब्लैक कलर भेजा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ओवरराइड करने की ज़रूरत है सुपर लगाकर। वरना वो जो सुपर कॉल हो रहा है वो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर हो रहा है। लेकिन हमने क्या करना है, किसको कॉल करना है?
आर्गुमेंट्स वाले को।
आर्ग्यूमेंट्स वाले को, यानी आपने कॉल करना है।
स्क्वायर
यस ओवरलोडेड कंस्ट्रक्टर को। तो पहले आप यहाँ से कहते हो जी तुम, और कंस्ट्रक्टर के लिए हमने सीखा है कि पहले सुपर क्लास का कंस्ट्रक्टर फिर कोई और काम। तो उसको आपने क्या अच्छा वो क्या ले रहा है अपने पास, उसको सीख लेते हैं। स्क्वायर क्लास अपने पास दो आर्ग्यूमेंट्स ले रही है, एक कलर और एक लेंथ। तो हमने क्या करना है, उसको लेंथ पास कर देनी है और कलर पास कर देना है ना? Got the point
ma'am repeat करना है।
अच्छा हम थे यहाँ पर तो हमें कुछ एग्जीक्यूशन एज पर एक्सपेक्टेशन नहीं मिली। हमने क्या किया, वो याद है कि कर दूँ वो दोबारा से?
चलो।
मैडम आ गई समझ।
हम्म वैल्यूज जो हमने सेट की थी ना वो कोई और थी, लेकिन हमें डिस्प्ले में कोई और आई, तो हमने बैक ट्रैक करके देखा कि डिस्प्ले में क्या आ रहा है, वो जो डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर वैल्यू सेट कर रहा है वो वाली वैल्यूज आ रही हैं, जबकि हमें कोई और चाहिए। तो उसके लिए हमने क्या किया, अपने कंस्ट्रक्टर को थोड़ा सा मॉडिफाई किया, वरना वो क्या कर रहा था, अगर हमने इस वाले कंस्ट्रक्टर के अंदर रह के कोई भी कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं किया तो वो ऑटोमेटिकली डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर को कॉल कर देता था। तो हमने कहा नहीं, हमें डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर को यानी जीरो आर्ग्यूमेंट वाले कंस्ट्रक्टर को नहीं करना, आर्ग्यूमेंटेड वाले को करना है। तो वो हमने हाथ से लिख लिया एक्सप्लिसिटली कि सुपर का वो वाला कंस्ट्रक्टर कॉल करना जो दो डेटा मेंबर्स अपने पास ले रहा होगा, और वो डेटा मेंबर्स कौन से होंगे, जो मेन से यूजर दे रहा है या आप लोग खुद राइट कर रहे हो। तो मेन से जो आया आपके पास 8.8 एंड ब्लैक, वो कहाँ पर चला गया, स्क्वायर के अंदर। तो स्क्वायर में हम यहाँ पर हैं। लेंथ जो है वो स्क्वायर ने हैंडल कर ली, लेकिन जो कलर है वो हमें अभी यहाँ पर नहीं मिल सकता। तो उसकी सेटिंग हम कैसे करेंगे, हम कर सकते हैं, वैसे हम यूँ कर सकते हैं, this this dot set colour कर सकते हैं,
मैम।
कह दो नहीं <laughs> कर सकते हैं।
यस मैम।
तो आपने क्या किया, इस तरह भी सेटिंग कर सकते हो, yes, control S control B, अब वही वैल्यूज आएंगी।
But madam आपने वहाँ पे दिस क्यों लगाया? दिस तो जो कलर है, कलर तो दूसरी क्लास का ना,
हाँ बस मुझे आदत है, क्योंकि हमने हमने कहा था कि अच्छा दिस के बिना भी चलेगा, दिस के साथ भी चलेगा। तो दिस तो एक लोकल कीवर्ड है ना, लोकल ऑब्जेक्ट है। तो हमने बात की थी कि शेप के जितने भी डेटा मेंबर्स हैं वो इसके अंदर आ जाते हैं, तो वो उसको अपना लोकल ही समझ रहा है। जैसे मेरे मामा बाबा की कोई प्रॉपर्टी मुझे मिलती है तो मैं ये तो नहीं कहती कि मेरे मामा बाबा की प्रॉपर्टी है, मैं कहती हूँ ये मेरी प्रॉपर्टी है, ऐसा ही है ना। तो उस उस रेफरेंस से उसको दिस कह रहा है, और दिस के बिना देखते हैं क्या करता है। दिस के बिना भी उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो एक तो ये वे है, और दूसरा वे क्या है, आपने ये लाइन ऑफ कोड क्यों रीराइट करना है जबकि शेप क्लास ने ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा,
उसको बुलाना पड़ेगा
हम्म तो कैसे बुलाएंगे,
हाथों से।
<laughs> कौन है ये हाथों से, अकील,
नो मैम.
सुलेमान। अच्छा मेरी बात सुने, अच्छा इसको एक्सप्लिसिटली बोला करो, हाथों से नहीं कहते, <laughs> एक्सप्लिसिटली उसको कॉल करेंगे सुपर डॉट।
मैं हूँ मैडम।
अब मुझे बताना, मैं यहाँ पे एक मसला कर रही हूँ, सुपर को भेज दो कलर, एरर है भाई, मुझे बताओ क्या एरर है,
जी डॉट नहीं लगाया आपने। चल ओ ठीक है।
किधर लगाना था डॉट,
ओके मैम।
अपने अपने आंसर होल्ड करो, कंपाइलर से पूछते हैं क्या प्रॉब्लम है उसको। अभी हमने इसके ऊपर इवन बात भी की थी।
क्या कह रहा था कंपाइलर आपका? Call to super must be first statement in constructor. तो मैंने बात की थी कि ये वाली जो लाइन ऑफ स्टेटमेंट है ये आपने पहले लिखनी है, है ना?
Yes ma'am.
भूल भी गए हो?
Yes ma'am.
ओके, तो आपने इस तरह से जब कॉल करी तो अब उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वही कंटेंट सेव हो गया जो आपने यहाँ से पास किया था। क्लियर? अच्छा, आप पासिंग, आप पासिंग नहीं करते।
Yes ma'am.
अब मैं कहती हूँ मैंने नहीं करना सुपर, तो मुझे यहाँ से सेटिंग करके दिखाओ। रेक्टेंगल क्लास से मैंने इसको ओमिट करना है, तो क्या करेंगे बच्चे?
सेट लेंथ और सेट कलर लगा के।
एग्जैक्टली, शाबाश। आप इधर ही रहते हुए सेट विड्थ, हाँ हाँ, आप इधर ही रहते हुए सेट लेंथ भी कर लो, उसको लेंथ दे दो, और सेट कलर, और यहाँ पे सीक्वेंस का कोई रोला नहीं है क्या होना चाहिए।
नहीं है मैम।
जब वो, हाँ, जब वो इस मेथड, जब वो इस वाले ब्लॉक के अंदर आ गए तो क्या फर्क पड़ता है हम उसको किस सीक्वेंस में कॉल करते हैं।
नहीं होना चाहिए।
सेमी कॉलन लगाया मैंने, ओके, तो ऐसे भी सेटिंग हो रही है और वैल्यूज आनी चाहिए, आ गई हैं भाई। ठीक है, तो हमने इनहेरिटेंस का फिनोमिना भी देख लिया। इनहेरिटेंस ये है, इनहेरिटेंस ने सारे पब्लिक चीजों को यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी दे दी। कलर दे, देखा ना, कलर किसका था? ग्रैंड पेरेंट का था, लेकिन चूंकि वो पब्लिक था तो।